मैंने जिस Hosting की बात करूंगा उसके अंदर आपको क्या क्या चीज़ें मिलने वाला है, यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे आपको बता रहे हैं कि पचास रुपया पर महीने के हिसाब से आपको इस प्लान मिलने वाला है। बट इस वीडियो के साथ कंप्लीट बने ये आपको सिर्फ एक रुपीज़ के अंदर मिलने वाला है पूरा साल का। तो यहाँ पे देख सकते हो कि आपको चीज़ें क्या क्या मिलने वाला है वो देख लीजिए। वन जी बी रैम मिलेगा, अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिलेगा, ten G B S S D storage मिलेगा, वन domain hosting करने का ऑप्शन आपको मिलेगा, एक ईमेल अकाउंट आप Hosting कर सकते हो, एक डेटाबेस आपको मिलेगा एंड अनलिमिटेड ट्रैफिक ये झेल सकता है, ठीक है। आगे वीडियो के साथ बने रहिए, बहुत कुछ आपके लिए सरप्राइज अवेलेबल है। सरप्राइज बहुत कुछ है। पहला सरप्राइज तो कि भाई आपको सिर्फ एक रुपीस के अंदर आपको साल भर के लिए Hosting मिल जाएगा। जी हाँ, क्योंकि मैंने इसकी जो company है उनसे डायरेक्ट बात किया हूं, आप लोगों के लिए स्पेशल Promo Code जनरेट किया हूं, आप लोगों के लिए स्पेशल लिंक जनरेट किया हूं, ताकि आप लोग जो है इसको एक साल तक जो है फ्री में यूज कर सकते हो। मतलब बिल्कुल आपको जो है सिर्फ और सिर्फ एक रुपीज पे करना पड़ेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसके ऊपर क्लिक कीजिए और आगे की प्रोसेस को मैं फॉलो कीजिए। इस प्रोसेस में मैं एक जो है मतलब खरीदूंगा, उसके साथ जो है उसको एक्टिव करके दिखाऊंगा, पेमेंट प्रोसेस को कंप्लीट करके दिखाऊंगा, साथ में मैं एकदम C-Panel तक जाके आपको दिखाऊंगा कि हाँ भाई आपको C-Panel भी मिलता है। जैसे कि मैंने बताया कि C-Panel के साथ आपको एक साल तक की Hosting सिर्फ और सिर्फ एक रुपीज के अंदर मिलने वाला है। तो चलिए मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स वाले लिंक के ऊपर जरूर से क्लिक कीजिए एंड आगे की प्रोसेस को फॉलो कीजिए। तो जैसे आपने मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया हुआ है उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो इस टाइप ऑफ पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे company का नाम देख सकते हो कि जो कि है स्पैरो होस्ट, ठीक है। तो सबसे पहले इस company के बारे में थोड़ा सा जानकारी इकट्ठा करता है कि कैसा है company, उसका रिव्यू कैसा है। तो उसके लिए हम यहाँ से सीधे चलेंगे host advice dot com site के ऊपर। और आपको पता नहीं है, नहीं पता है तो मैं बता दूं कि होस्ट एडवाइस जो है अलग अलग Hostings की जो company होता है ना, जो Hosting सर्विस प्रोवाइड करते हैं, उनकी सर्विस को खरीदते हैं और उसको देखता है, या फिर जो लोग या फिर जो लोग इसको यूज़ करते हैं उनसे जो है रिव्यू लेता है, रेटिंग लेता है। उसके बाद सारे के सारे कैलकुलेशन को मिला के ये खुद का एक रेटिंग देता है, जिससे हम लोगों को पता चलता है कि हाँ company कैसा है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि फास्ट कॉमेट नाम की कुछ company है जो कि web hosting सर्विस प्रोवाइड करता है, जिसका रेटिंग देख सकते हैं नाइन पॉइंट सिक्स का है। ए टू Hosting जो है हम लोगों का फेवरेट Hosting सर्विस company है, उसका भी रेटिंग देख सकते हो कि नाइन पॉइंट थ्री का है। थोड़ा सा नीचे आ जाइए तो आपको और भी चीज़ें मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो हम लोगों का सबसे फेवरेट जो है Hostinger की भी रेटिंग देख सकते हो नाइन पॉइंट टू के है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग चलेंगे, सबसे पहले सर्च कर लेते हैं किसको, ये स्पैरो होस्ट को। तो यहाँ पे एक सर्च का बटन आपको मिल जाएगा, तो इसके ऊपर मैं सर्च कर रहा हूँ और सर्च करके मैं यहाँ पे लाता हूँ स्पैरो होस्ट को। तो यहाँ पे मैं कीबोर्ड को लाता हूँ और यहाँ पे डालता हूँ स्पैरो। जैसे मैंने यहाँ पे स्पैरो होस्ट लिख दिया हूँ, यहाँ पे देख सकते हो कि आ भी, आ भी चुका है रिजल्ट। तो इसके ऊपर मैं करता हूँ क्लिक, ठीक है। तो जैसे मैंने क्लिक करता हूँ यहाँ पे देख सकते हो कि स्पैरो होस्ट का जो रेटिंग है नाइन के आसपास, मतलब नाइन पर, मतलब नाइन रेटिंग है अंडर ऑफ टेन की, ठीक है। तो ये एक अच्छा बात है, अच्छा सिग्नल है कि जो हम लोग जिस company के बारे में हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं, जिससे हम लोग Hosting खरीदने जा रहे हैं, उसका यहाँ पे लोगो भी देख सकते हो, ठीक है। ये फ्रंट लुक जो है आ चुका है, होम पेज का लुक, ठीक है। वो company अच्छा है, ठीक है। यहाँ पे और भी इसका अप टाइम भी चेक कर चेक कर लेते हैं। अप ट्रेंड से यहाँ पे देख सकते हो कि फ्री में मैंने चेक किया था, यहाँ पे स्पैरो होस्ट डॉट इन मैंने लिखा भी हूँ और यहाँ पे देख सकते हो कि ऑल चेक पॉइंट्स मैंने इसको चेक किया हूँ और यहाँ पे देख सकते हो इसका जो है ऑल चेक पॉइंट्स ओवरऑल जो देख सकते हो कि ग्रीन का है, मतलब कि अच्छा ही आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। हर एक कंट्री में जो है ग्रीन का आपको सिग्नल मिला है। चलिए अच्छा बात है। यहाँ से अगेन चलते हैं होम पेज के ऊपर। यहाँ से आपको आने के बाद क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो बाय domain ऑर्डर Hosting. तो चलिए यहाँ से सीधे ऑर्डर Hosting के ऊपर करता हूँ क्लिक, और क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप ऑफ पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको सबसे पहले ये बेसिक वाला प्लान जो है इसको चूज़ करना है। तो यहाँ पे ऑर्डर नाउ के बटन के ऊपर आपको करना है क्लिक, और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि आपको जो है यहाँ पे आप सीधे यहाँ से इन लोगों के पास से रजिस्टर domain करवा सकते, मतलब domain रजिस्टर करवा सकते हो, और नहीं तो आप एक्साइटिंग domain को यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे एक्साइटिंग domain को यूज़ करूँगा जो मेरे पहले से है। तो यहाँ पे मैं I will use इसके ऊपर मैं करूँगा क्लिक, और यहाँ पे मैं जो है मेरा domain एंटर करता हूँ जो कि मेरा करो Blogging है, उसी को मैं अभी खरीद लेता हूँ। उसके बाद जो है मैं इसको चेंज कर दूंगा, ठीक है। तो K A R O B L O G G I N G, right, करो Blogging मैंने यहाँ पे एंटर किया हूँ। और एंटर करने के बाद यहाँ पे देखिए मैं एक एक्सटेंशन एंटर करता हूँ जो कि हमका है इन का, ठीक है। तो मैंने इन वाला एक्सटेंशन को भी यहाँ पे लगा दिया हूँ। उसके बाद मैं इसको यूज़ के बटन के ऊपर करता हूँ क्लिक, और जैसे ही क्लिक किया हूँ यहाँ पे देख सकते हो कि आपके सामने कुछ इस टाइप ऑफ पेज ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे आपको जो ऑर्डर समरी चूज़ करना है। तो यहाँ पे देखिए जो भी ऑर्डर समरी आ रही है तो इसको आपको सबसे पहले फिल्टर करना है। यहाँ पे देख सकते हो कि पचास रुपीज़ I N R monthly के हिसाब से है, इसको आपको फिल्टर करना है और यहाँ पे आपको रखना है ये एनुअली रुपीज़ पाँच सौ वाला ऑप्शन, ठीक है। इसको आपको चूज़ कर लेना है। चूज़ करने के बाद देखिए आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले बटन के ऊपर कर देना है क्लिक। सो यहाँ पे जैसे अपने कंटिन्यू बटन के ऊपर आएंगे तो कुछ इस टाइप का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। अब आपकी बारी आती है Promo Code की, जिसके थ्रू हम लोग ये पाँच सौ को एक रुपया में कन्वर्ट करेंगे। तो Promo Code क्या होने वाला है? Promo Code होने वाला है मेरा ही चैनल नेम का Promo Code विदाउट स्पेस। आप जो है सबको सब कैपिटल लेटर में डालिए Arup Ghosh, A R U P G H O S H, right, आपने डाल दिए हो। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कि वैलिडेट जो कोड है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, और क्लिक करने के बाद आपको पता लग जाएगा कि भाई ये चीज़ें काम करता है या फिर नहीं। ऊपर में देख सकते हो कि Promo Code एक्सेप्टेड, एक्सेप्टेड हो चुका है। बाकी का जो चार मतलब चार सौ निन्यानबे रुपया जो है आपको छूट मिल गया है, सिर्फ और सिर्फ आपको पे करना होगा एक रुपया, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग यहाँ से सीधे चेकआउट के बटन के ऊपर करता हूँ क्लिक। अब आपकी बारी आती है कि आपको एक अकाउंट बनवाना है, आपको आपकी डिटेल्स फिल करना है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए फर्स्ट नेम का जो सेक्शन है इसके ऊपर मैं करता हूँ क्लिक और मेरा नाम वगैरह डालता हूँ, और उसके बाद यहाँ पे फ़ोन नंबर वगैरह डालता हूँ। और जो मेन चीज़ है मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे देख सकते हो कि जो have you did find U S, मतलब आज कहाँ से हम लोगों को आपको पता चला है कि हम लोगों के बारे में, तो इसको आप नान रख दीजिए। और यहाँ पे आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है और उसके साथ साथ एक कंफर्म पासवर्ड देना है। ऐसा ज़रूरी नहीं कि जो आपका ईमेल आईडी का पासवर्ड है उसी को डालना है, आप अपने हिसाब से यहाँ पे एक पासवर्ड बनाइए, उसको दोबारा से यहाँ पे री एंटर कीजिए। उसके बाद आगे की प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैंने ऊपर की सारे के सारे डिटेल्स फिल कर चुका हूँ और फिल करने के बाद यहाँ पे मैंने पासवर्ड दिया हूँ, उसी सेम पासवर्ड को मैंने यहाँ पे दोबारा एंटर किया हूँ। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कि आपके सामने जो है पेमेंट का ऑप्शन आ रही है, तो आप यहाँ से सीधे पेटीएम के थ्रू पेमेंट कर सकते हो या फिर पे यू मनी के थ्रू पे मतलब पेमेंट कर सकते हो। आपको पेटीएम चूज़ करना है। आप उसके बाद जो है आप अपने कार्ड वगैरह, मतलब जो आपका डेबिट कार्ड है या फिर यूपीआई है उसको भी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो आपको यहाँ पे जो है सबसे पहले पेटीएम चूज़ कर लीजिए और उसके बाद यहाँ पे देखिए एडिशनल नोट्स अगर कुछ भी लिखना है तो आप लिख सकते हो। आप मेरे ख्याल से जो आप इसको छोड़ दीजिए और नीचे देख सकते हो ज्वाइन और मेलिंग लिस्ट, इसको आप ये रहने दीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कंप्लीट ऑर्डर के ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो पासवर्ड है उसको जो है डोंट सेव कर दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आपका ऑर्डर, यहाँ पे ऑर्डर का सेक्शन आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है।
सो क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा पेमेंट का टैब ओपन हो चुका है। अगर आपको बाय डिफ़ॉल्ट कहता है कि हाँ आपको जो है ईमेल वेरिफिकेशन का एक नोट मतलब यहाँ पे जो नोटिफिकेशन दिखाता है, अगर आपको वेरीफाई करना ज़रूरी होता है तो आप जाके वेरीफाई कर भी सकते हो, नहीं तो आप सीधे आपके सामने कुछ इस प्रकार से बॉक्स ओपन हो जाएगा। आप यहाँ से देखिए हम लोगों ने पेटीएम चूज़ किया था, पेटीएम एक क्यूआर कोड भी आ चुका है, यहाँ से आप स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हो, या फिर यहाँ पे फ़ोन नंबर डाल के आप जो है पेटीएम का कोड लेके भी कर सकते हो, या फिर डेबिट कार्ड से डेबिट कार्ड के थ्रू कर सकते हो, या फिर यूपीआई के थ्रू कर सकते हो, ठीक है। तो मैं फिलहाल के लिए यहाँ पे डेबिट कार्ड चूज़ करता हूँ और चूज़ करने के बाद यहाँ पे मैं कार्ड नंबर डालूंगा, यहाँ पे एक्सपायरी डेट डालूंगा, यहाँ पे सीवीवी डालूंगा एंड पे रुपीज़ वन के ऊपर क्लिक कर दूंगा। देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे कार्ड डिटेल्स फिल कर चुका हूँ और यहाँ पे मैं पे रुपीज़ वन के ऊपर करता हूँ क्लिक। सो, यहाँ पे देख सकते हो कि मेरे कार्ड के मतलब मेरे फ़ोन पे अभी एक ओटीपी आने वाला है और उस ओटीपी को मैं यहाँ पे फिल करूंगा। यहाँ पे मेरा ओटीपी आ भी चुका है, मैं यहाँ पे ओटीपी को फिल करता हूँ। ओटीपी फिल कर चुका हूँ। ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि सबमिट ओटीपी का जो बटन है उसके ऊपर आपको कर देना है क्लिक, ठीक है। अब उसके बाद जितने भी बार आपको यहाँ पे जो है सेव करने के लिए बोलता है तो इसको आप इग्नोर कर दीजिए। तो मैंने यहाँ पे सबमिट ओटीपी ओटीपी के ऊपर किया हूँ क्लिक। अब देखता हूँ कि क्या होता है रिजल्ट, मेरा पेमेंट यहाँ पे सक्सेसफुली होता है या फिर नहीं होता है। सो, यहाँ पे देख सकते हो कि मेरे को बता रही है कि भाई ऑर्डर कंफर्मेशन हो चुका है और यहाँ पे please check your email and follow the verify your email address. आप इसको आ, मतलब वेरीफाई कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो मेरा ऑर्डर नंबर भी आ चुका है। तो कंटिन्यू टू क्लाइंट एरिया में जाके देखता हूँ कि भाई चीज़ें क्या हुआ है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे बटन मिल रही है कंटिन्यू टू क्लाइंट एरिया, तो इसके ऊपर मैं करता हूँ क्लिक। और उससे पहले मैं एक बार ऑर्डर नंबर को लिख के रखता हूँ ताकि आने वाले टाइम पे कुछ प्रॉब्लम होता है तो इस ऑर्डर नंबर के थ्रू हम लोग जो है इससे कनेक्ट कर सकते हैं, इससे बात कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आप लोग भी ऑर्डर नंबर को यहाँ पे लिख के रख दीजिए। मैंने ऑर्डर नंबर को यहाँ पे आ, मतलब नोट डाउन कर लिया हूँ। उसके बाद मैं क्लिक टू क्लाइंट एरिया के ऊपर करता हूँ क्लिक, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा एक सर्विस ऑलरेडी जो है एग्जिस्ट कर रहा है और यहाँ पे जो ईमेल नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिखा रही है इसको मैं अभी हटाता हूँ यहाँ से क्रॉस बटन के ऊपर क्लिक करके। यहाँ पे देख सकते हो मेरा एक सर्विस जो है यहाँ पे ऑलरेडी एक्टिवेट हो भी चुका है, ठीक है। तो इस सर्विस के ऊपर मैं करता हूँ क्लिक्स और क्लिक करने के बाद यहाँ से हम C-Panel को लॉगिन करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे मैंने माई प्रोडक्ट एंड सर्विस के ऊपर क्लिक किया हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो स्टेटस जो एक्टिव हो चुका है और यहाँ पे बेसिक सर्विस यहाँ पे मतलब चीज़ें दिखा रही है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इस एक्टिव बटन के ऊपर करता हूँ क्लिक और आगे की सीन देखता हूँ कि कहाँ पे मेरे को लेके जाता है। तो ये रहा हमारा C-Panel. यहाँ पे देख सकते हो कि क्विक सपोर्ट क्विक शॉर्टकट्स यहाँ पे दिया गया है सी पैनल्स की तरफ से, या फिर आप यहाँ से देख सकते हो कि लॉगिन टू C-Panel का ऑप्शन है, लॉगिन टू वेबमेल का ऑप्शन है, चेंज पासवर्ड, रिक्वेस्ट कैंसिलेशन, बहुत कुछ यहाँ पे ऑप्शन आपको मिल जाता है, ठीक है। तो ये फाइनली देख सकते हो कि सिर्फ और सिर्फ एक रुपीज़ के अंदर हम लोगों ने यहाँ पे एक साल के लिए बाई कर चुके हैं। वो भी हम लोग देख लेंगे बिलिंग के सेक्शन के ऊपर जाके कि हमारा नेक्स्ट पेइंग डेट कब का होने वाला है। तो माई इनवॉइस के ऊपर मैं करता हूँ क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि इनवॉइस डेट जो है इसके ऊपर मैं करता हूँ क्लिक, ठीक है। तो क्लिक करने के बाद देखिए फुल अप आपका इनवॉइस जो है यहाँ पे ओपन हो जाएगा। कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पे आ, मतलब हाइड करके रखा हूँ। तो यहाँ पे नीचे देख सकते हो कि आपका जो है बेसिक जो मतलब जो आपका बेसिक पैकेज है जिसको आपने बाई किए हो उसका यहाँ पे डेट देख सकते हो कि आठ तीन दो हज़ार इक्कीस से सात तीन दो हज़ार बाईस तक की आपको मिला है, ठीक है। और आपको जो प्रमोशन मतलब मेरे Promo Code के थ्रू आपको बहुत सारे फ़ायदा हुआ है और बाकी के सारे चीज़ें यहाँ पे पेड दिखा रही है, मतलब मेरा यहाँ पे एक्टिव हो चुका है फाइनली, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग भी इसको कीजिए और आने वाले टाइम पे मैं इसका कस्टमाइजेशन वगैरह वीडियो लाने वाला हूँ, तो वीडियो के साथ जुड़ जाइए, चैनल के साथ जुड़ जाइए।
सो गाइस I hope कि इतना मेहनत से इतना जुगाड़ से वीडियो बनाने के लिए एक लाइक तो बनता है यार, एक लाइक कर दीजिए और मतलब इसका कस्टमाइजेशन वगैरह देखने के लिए चैनल के साथ जुड़ जाइए, क्योंकि मैं इसके ऊपर कस्टमाइजेशन वीडियो लाने वाला हूं बहुत जल्द। चलिए बहुत खुश रहिए, दूसरों को ढेर सारे खुशियां बांटते रहिए। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।